तो आज हम लोग पढ़ेंगे national income. और ये जो national income है ना, ये आप लोग का आईएससी इकोनॉमिक्स क्लास 12 में बेसिकली आपका 20 टू 30 मार्क्स कैरी करता है। जैसे हम लोग का मार्केटिंग बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर था, वैसे ये national income भी हम लोग का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है और ये 20 टू 30 मार्क्स कैरी करता है आपका। ये दो पार्ट, सेक्शन बी में आपका ये ऑलमोस्ट एक तो 12 मार्क्स का सेक्शन में रहेगा, मतलब जैसे 1 2 3 4 5 6 करके रहता है, वैसे आपको एक सेक्शन पूरा national income का ही मिलेगा जिसमें आपको दो थ्योरी पार्ट्स मिलेंगे और जो फोर फोर मार्क्स कैरी करेगा, और जो लास्ट का जो 6 मार्क्स का रहता है वो एक सम रहेगा national income से। तो सम यहाँ पे बहुत ईजी रहता है अगर आप लोग को उसका लॉजिक समझ में आ जाएगा तो। और दूसरा बात कि ये national income जो है ये हम लोग का ssc और banking में भी आता है। अगर आप कोई भी और गवर्नमेंट जॉब्स करना चाहते हैं तो उसमें भी national income plays a vital role. तो हम लोग का banking में ये जस्ट ऊपर से एक छू के चला जाता है, लेकिन ssc में आप लोग को इसका डीप इंफॉर्मेशन चाहिए रहता है। तो ये जो national income चैप्टर है ये आप लोग को अच्छे से करना है, क्योंकि ये आईएससी में तो आप लोग का 20 मार्क्स कैरी करेगा ही, लेकिन अगर आप लोग कोई गवर्नमेंट एग्जाम का तैयारी कर रहे हैं तो उसमें भी आपको काफ़ी हेल्प करेगा, क्योंकि ये banking और ssc में आता है। सो ये आपका upsc और कैट मैट में भी आ सकता है। आ सकता है क्या आता है। तो सबसे पहला बात, national income होता क्या है? national income क्या होता है? It is the value of all final goods and services produced within the domestic territory और outside by resident और non resident in a particular year. तो ये जो national income है इसका जो मैंने अभी आप लोग को डेफिनेशन बोला, ये मेरा बनाया हुआ डेफिनेशन है, आप लोग बुक का भी डेफिनेशन यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप लोग को मेरा इंपॉर्टेंट नोट चाहिए तो ब्लॉग का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो मैं क्या बोल रही थी, national income. national income क्या होता है? ये पूरा फाइनल गुड्स का और सर्विसेज का वैल्यू होता है जो कंट्री के अंदर और कंट्री के बाहर प्रोड्यूस होता है, और इससे जो इनकम जनरेट होता है उसी को हम लोग national income में जोड़ते हैं, जो एक पर्टिकुलर ईयर में आता है बाय रेसिडेंट या फिर नॉन रेसिडेंट, मतलब या तो आपके कंट्री का या तो आपके कंट्री के बाहर का। मान लीजिए कि अगर आप अमेरिका जाके काम कर रहे हैं तो वहाँ से आप अपना जो पैसा कमा रहे हो वो आप अपना घर में भेज रहे हैं जो इंडिया में है, तो आपका जो पैसा है वो इंडिया में आ रहा है, तो वो जो आपका इनकम हो, यूज हो रहा है वो इंडिया के national income में इंक्लूड होगा। अब जो national income होता है ना, उसमें खाली आप लोग का फैक्टर इनकम आता है। फैक्टर इनकम क्या होता है? फैक्टर इनकम वो होता है जो कि income earn by rendering factor services, मतलब जो इनकम हम लोग कैसे अर्न करते हैं, फैक्टर सर्विसेज से अर्न करते हैं। और फैक्टर सर्विसेज हम लोग का क्या होता है, वेजेस, सैलरी, मतलब जैसे लेबर लोग खटते तो उन लोग को वेजेस मिलता है, आप कोई कंपनी वंपनी में काम कर रहे हैं तो आप लोग को उसके लिए सैलरी मिलता है। तो ये हुआ हम लोग का फैक्टर इनकम। और जो फैक्टर इनकम है वो national income में, national income में आता है। तो क्या आता है national income में? national income में आपका खाली फैक्टर इनकम फैक्टर इनकम आता है। कोई भी ट्रांसफ़र इनकम और नॉर्मल, अ, और कोई इनकम जो होता है जैसे करेंट पेमेंट, वो सब आप लोग का national income में नहीं आता, जो कि हम लोग आगे इस चैप्टर में पढ़ेंगे। तो हम लोग ने अभी क्या पढ़ा, national income और फैक्टर इनकम। फैक्टर इनकम क्या होता है, जो फैक्टर सर्विसेज से अर्न किया जाता है, और national income क्या होता है, जो एक रेसिडेंट या फिर नॉन रेसिडेंट एक पर्टिकुलर ईयर में इनकम अर्न करता है, अ, बाय फाइ-, अ, पूरा अपना फाइनल गुड्स और सर्विसेज का जो इनकम मिलता है उसको अर्न करके जो अपने डोमेस्टिक टेरिटरी या फिर डोमेस्टिक टेरिटरी में अर्न करता है या फिर आउटसाइड इंडिया में अर्न करता है। जैसे हम लोग का तो इंडिया है डोमेस्टिक टेरिटरी, तो इंडिया के अंदर और इंडिया के बाहर जो इनकम अर्न होता है इंडिया के लिए, वो हम लोग का इंडिया का national income में ऐड होगा। तो ये था आप लोग का national income का बेसिक नॉलेज कि national income आखिर होता क्या है और फैक्टर इनकम क्या होता है। Now circular flow of income. When income flows from one, uh, entity to another, we call it as circu-, uh, circular flow of income. There are four entities of economy: household, firm, government and foreign countries. अब household, firm और government जो है वो हम लोग का closed economy में आता है, जबकि household, firm, government, foreign countries ये चारों मिला के हम लोग का open economy में आता है। अब मैंने जो इतना बड़ा लंबा चौड़ा सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम का आप लोग का डेफिनेशन बोला, ये होता क्या है? इसका मतलब होता है जब एक इनकम एक एंटिटी से दूसरे एंटिटी में फ्लो करके जाता है, जैसे हाउस होल्ड से फर्म में जा रहा है, फर्म से फिर गवर्नमेंट के पास आ रहा है, गवर्नमेंट से फिर फॉरेन कंट्री में जा रहा है, तो ये जो एक दूसरे के आ, पास से फ्लो हो रहा है इसी को हम लोग सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम कहते हैं। और ये सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम क्या होता है, दो आ, आ, मतलब चार इक, चार इकोनॉमी होता है हम लोग का, उसी में फ्लो करता है। और वो चार इकोनॉमी हम लोग का क्या है, हाउस होल्ड, फर्म, गवर्नमेंट और फॉरेन कंट्रीज। अब हाउस होल्ड, फर्म और गवर्नमेंट जो है हम लोग का क्लोज इकोनॉमी में आता है, और हाउस होल्ड, फर्म, गवर्नमेंट और फॉरेन कंट्रीज जो है हम लोग का वो ओपन इकोनॉमी में आता है। अब यहाँ पे मैं आप लोग का कुछ सेक्टर्स ऑफ मॉडल बोल रही हूँ, two sector model, three sector model and four sector model. तो ये जो मॉडल है आप लोग का ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये फोर मार्क्स का आता है आप लोग का ISC इकोनॉमिक्स क्लास ट्वेल्व में, जो कि सेक्शन बी में भी रह सकता है और सेक्शन ए में टू मार्क्स का भी रह सकता है, और सेक्शन बी में रहेगा तो आपका थ्री टू फोर मार्क्स का ये रहेगा। तो ये होता क्या है two sector model. Two sector model में मतलब आप लोग को समझ में आ रहा है यहाँ पे खाली दो सेक्टर इन्वॉल्व होंगे और वो दो सेक्टर क्या होंगे, ऑफकोर्स पहले के दो सेक्टर होंगे, हाउस होल्ड और फर्म होगा। In which household and firms are included is known as two sector model. तो यहाँ पे देखिए ये डायग्राम जो है आपका household, capital market, firm. Household से कैपिटल मार्केट में सेविंग्स, सेविंग्स का अनदर नेम क्या होता है, लीकेजेस, जो कि हम लोग आगे पढ़ेंगे। और कैपिटल मार्केट से फर्म, फर्म, अ, कैपिटल मार्केट से जब फर्म में जा रहे हैं तो आप लोग का क्या हो रहा है, इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट यानी इंजेक्शन, वो भी हम लोग आगे पढ़ेंगे। तो हम लोग का डायरेक्ट हाउस होल्ड से जो फर्म में जा रहा है वो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है, land, labour, capital and entrepreneur, जो हम लोग जानते हैं फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन क्या होता है। फिर फर्म से जब हाउस होल्ड में आ रहे हैं supply of goods and services, household से वापस जब फर्म में जा रहे हैं तो payments for goods and services, और फर्म से जब वापस हाउस होल्ड में आ रहे हैं तो factor payment made to household. अब क्या हो रहा है ना, मान लीजिए कि आपके पापा का एक चॉकलेट का फैक्ट्री है, मतलब आपके पापा एक चॉकलेट के फैक्ट्री में काम करते हैं, ठीक है। तो वो वहाँ पे काम करते हैं, उन लोग को मंथली सैलरी, अ, सैलरी मिलता है, फाइव थाउजेंड रुपीज़ आपके पापा को मिलता है, ठीक है। तो आपके पापा, अ, को मंथ का एंड में जब, अ, सॉरी, अ, मंथ का शुरुआत में जब सैलरी मिला तो आपके पापा आपको लाके चॉकलेट दिए, ठीक है। तो वो जो सैलरी उनको, अ, चॉकलेट फैक्ट्री से मिला वो, अ, फिर वहाँ से जो पैसा वो लेके आए वो फिर दुकान से जाके आपके लिए एक चॉकलेट खरीदे, ठीक है ना। तो ये आप देख रहे हैं कि उ-, उनको चॉकलेट फैक्ट्री से ही पैसा मिला और फिर वो जा कर के आपके लिए जो चॉकलेट लाए उसके लिए उन्होंने पैसा दिया। तो ये आप देख रहे हैं कि यहाँ पे एक सर्कुलर फ्लो हो रहा है, अ, चॉकलेट और पैसा का, मतलब वो चॉकलेट बना रहे हैं, वहाँ से उनको पैसा मिल रहा है, फिर वो पैसा दे रहे हैं तो आपके लिए चॉकलेट आ रहा है घर में। तो अब इसका हम लोग थोड़ा सा ये पढ़ लेते हैं explanation. The circular flow of income in two sector model that is household and firm denotes the flow of income from one entity to another. Household supplies with the factors of production to the firm which help the firm to produce goods and services. Such production is consumed by the household and this flow can be seen in the inner circle. The firm pays household for the factors of production used, that is the factor payments, and the household pays to firm for the goods and services purchased. However, the household does not sp-, uh, spend money in full and keep a part of it as saving. This saving is an outflow from circular flow, uh, and is known as leakages. This saving is invested in capital markets from where the money again comes into circulation. This inflow of money is known as injection. In this way, money flows from one sector to another. तो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, जो सर्कुलर फ्लो, फ्लो है टू सेक्टर मॉडल में, यानी हाउस होल्ड, हाउस होल्ड और फर्म, वो क्या डिनोट करता है, वो डिनोट करता है income from one entity to another entity. मतलब हम, यहाँ पे हम लोगों को क्या हो रहा है, इनकम आ रहा है। अब जो है हम लोग का household supplies with factors of production to the firm which helps the firm to produce goods and services. अब जो हाउस होल्ड है वो फर्म को क्या सप्लाई कर रहा है, फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन सप्लाई कर रहा है, यानी land, labour, capital and entrepreneur, ये सब एक हाउस होल्ड फर्म को दे रहा है, अ, ताकि जो फर्म है वो गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस कर सके। अब जो firm goods and services produce कर रहा है वो आ-, हम लोग कंज्यूम कर रहे हैं, मतलब जो हाउस होल्ड होता है वो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन को कंज्यूम करता है और उसी, उसके लिए वो क्या देता है बदले में, फर्म को फैक्टर पेमेंट्स देता है, ठीक है। मान लीजिए कि एक चॉकलेट का फैक्ट्री स्टैब्लिश हुआ है, ठीक है, वो चॉकलेट का फैक्ट्री स्टैब्लिश होने में उसको एक लैंड लगेगा, कुछ लेबर्स लगेंगे जो वो चॉकलेट बनाएंगे, कैपिटल लगेगा वो चॉकलेट का फैक्ट्री को स्टैब्लिश करने में, और उसके बाद एंटरप्रेन्योर जो वो फैक्ट्री को चलाएगा। तो ये सब एक हाउस होल्ड हम लोग सप्लाई करते हैं फर्म को, ठीक है ना। अब जो फर्म है वो चॉकलेट बना करके आपको देगा, चॉकलेट बना करके आपको दिया, पहले तो वो एम्प्लॉय को सैलरी देगा, वो सैलरी से वो आपके लिए चॉकलेट लाया, मतलब मान लीजिए कि आपके पापा आपके लिए चॉकलेट लाए, ठीक है, तो उसके लिए उस फर्म को पापा को दस रुपये पंद्रह रुपये जितना का भी था वो चॉकलेट वो पे करना पड़ा, तो आपके लिए वो चॉकलेट आया। तो मतलब आपने जो वो यूज़ कंज्यूम किया वो चॉकलेट, उसके लिए आपके पापा को फैक्टर पेमेंट देना पड़ा, मतलब पैसा देना पड़ा उस चॉकलेट के लिए। तो ये जो पैसा देना पड़ा उनको आपका ये यूज़ कर, कंज्यूम करने के लिए, तो वो उनके लिए क्या हो गया, फैक्टर पेमेंट हो गया फर्म के लिए। अब मान लीजिए कि पूरा महीना में जितना भी राशन वाशन होता है सबको लेकर के आपका फोर थाउजेंड का हो गया। अब आप पूरा फोर थाउ-, अब जो पूरा जो आपका बचा है, मतलब फाइव थाउजेंड आपको सैलरी मिला, फोर थाउजेंड आपने यूटिलाइज कर लिया। अब जो वन थाउजेंड है वो आप बचा करके रखेंगे इन फ्यूचर के लिए। सभी घर में होता है कि थोड़ा सा बचा करके रख लिया जाता है। अब जो ये रोट बार बार इधर से उधर पैसा जा रहा था, मतलब एक बार आपके पापा को सैलरी मिल रहा है, फिर पापा आ, कोई कोई सामान ला करके आपको दे रहे हैं, फिर आप उसे कंज्यूम कर रहे हैं, फिर आ, पापा उधर जाके काम कर रहे हैं, फिर आपको सैलरी मिल रहा है। तो ये जो हम लोग का हो रहा था उसके बीच में से एक जगह से आप लोग ने क्या किया, एक जगह से एक होल बना दिया और कुछ पैसे आपने अपने लॉकर में सेव करके रख लिए। तो ये क्या हो गया, सेविंग। और ये सेविंग क्या हो गया, आपने बीच में से वो चीज़ तोड़ दिया, मतलब पाँच हज़ार मिल रहा था, आपने चार हज़ार ही खर्चा किया और एक हज़ार आपने सेव कर लिया। तो ये एक हज़ार क्या हो गया, ये एक तरीके का लीकेज हो गया, इसलिए हम लोग सेविंग को लीकेज बोले। होप आप लोग का कंसेप्ट अब क्लियर हुआ होगा। अब ये जो हज़ार रुपये, इस हज़ार रुपये से आपने क्या किया, आपने पाँच सौ रुपये वापस से मार्केट में लगा दिए, किसी कोई शेयर को खरीद लिया आपने, आ, कोई कंपनी का कोई शेयर को खरीद लिया और पाँच सौ रुपये मार्केट में लगा दिए। तो यहाँ पे क्या हुआ, ये पाँच सौ रुपये वापस से मार्केट में चले गए, दूसरा आ, होल से ये वापस फाइव हंड्रेड रुपीज़ मार्केट में चले गए। तो क्या हुआ, फाइव हंड्रेड रुपीज़ निकल गए लीकेज के जरिए, और जो डाल दिए गए वापस से चले गए, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इंजेक्शन। इंजेक्शन मतलब हम लोग का जो यहाँ पे इन्वेस्टमेंट हम लोग ने किया उसी को हम लोग वापस डाल रहे, तो डालने को हम लोग इंजेक्शन कहते हैं। तो होप आप लोग को ये टू सेक्टर मॉडल क्लियर हुआ होगा। और इसी तरीके से जो मनी होता है वो हम लोग का एक सेक्टर से दूसरे सेक्टर में जाता है। तो ये था आप लोग का टू सेक्टर मॉडल। और होप आप लोग को ये समझ में आया होगा। नेक्स्ट डे हम लोग थ्री सेक्टर मॉडल और फोर सेक्टर मॉडल करेंगे। उसके बाद हम लोग national income का सेकेंड चैप्टर में जाएंगे। national income बेसिकली आपका तीन चैप्टर में डिवाइडेड है, जिसमें आप लोग का पहला डेफिनेशन यानी introduction वगैरह है। उसके बाद आप लोग का जीडीपी, एमपी उन सब के बारे में आप लोग को बताया जाएगा, उनका डिफरेंस बताया जाएगा, उनका डेफिनेशंस बताया जाएगा। उसके बाद आप लोग का सम्स वाला चैप्टर है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये सिक्स मार्क्स में तो ज़रूरी आता है। मतलब सेक्शन बी में लास्ट क्वेश्चन आप लोग का national income से सिक्स मार्क्स का ये सम्स का ही रहेगा, रहेगा ही रहेगा। और अगर आप लोग को इंपॉर्टेंट नोट्स चाहिए मेरे तो ब्लॉग का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। और अगर आप लोग मेरे ऑनलाइन क्लासेस या फिर लाइव क्लासेस करना चाहते हैं तो आप लोग ज्वाइन बटन पे क्लिक कर लीजिए, आप लोग को टर्म्स एंड कंडीशंस पता चल जाएगा। और अगर आप लोग को इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज चाहिए related to ISC economics, commerce and accounts तो आप लोग मेरे दूसरे चैनल KATHA MANTHAN 2.0 पे जा कर के प्लेलिस्ट में सर्च कीजिएगा ISC economics class 11, ISC economics class 12, JEE NET का भी आप डाला हुआ है और मैंने दूसरा चैनल का लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड भी कर दिया है। और आप लोग काफ़ी कमेंट करके मुझसे पूछ रहे हैं कि आप लोग को मेरे बाकी वीडियोस नहीं मिल रहे, तो प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल पे विजिट कीजिए और प्लेलिस्ट में जाके सर्च कीजिए ISC economics class 11, ISC economics class 12, same for commerce and accounts also. नहीं तो आप लोग एंड स्क्रीन में जाके देखिए, आप लोग को प्लेलिस्ट मिल जाएंगी, या फिर आप आई बटन में क्लिक करके देखिए तो भी आप लोग को बाकी वीडियोस मिल जाएंगे। और अगर आप लोग को वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you friends, thank you for watching my channel KATHA MANTHAN.